कॉम्पैक्ट सेडान सेगमेंट में TOYOTA YARIS एक चहीती कार है। एलिट क्लास ग्राहक यारिस को काफ़ी पसंद करते हैं, पर जो ग्राहक इसके फेसलिफ्ट वर्जन का डिमांड कर रहे थे, उनके लिए हम लेकर आए हैं खुशखबरी। TOYOTA जोरों शोरों से काम कर रही इसके फेसलिफ्ट वर्जन के ऊपर। कई बार टेस्ट करते हुए भी देखा जा चुका है। तो चलिए रूबरू करवाते हैं वायरल हुई यारिस फेसलिफ्ट वर्जन की तस्वीर से। पर उसके पहले नीचे दी हुई रेड सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दे और घंटी को भी बजा दे, ताकि कार वर्ल्ड की हर लेटेस्ट न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। बात करें यारिस फेसलिफ्ट की तो पहले गौर करते हैं कार का फ्रंट प्रोफ़ाइल, जो कि कुछ हद तक लग्जरियस गाड़ियों की याद दिला रही। लग्जरियस गाड़ियाँ जैसे ही बड़ा सा या डैम और उस पे ऊपर की तरफ़ ग्रिल का इस्तेमाल हुआ है। साथ ही साथ इसमें मिलेगा अपडेट की हुई फ्रंट फॉग लैंप, पर डिज़ाइन पहले जैसा वर्टिकल ही रखा गया है। इसके अलावा ग्रिल के दोनों साइड में LED day time running lamp, funky look में नज़र आ रही हेडलैम्प और उसके साथ ही कुछ एलईडी इंसर्ट्स। लीक हुई तस्वीर से लगता है यारिस की अलॉय व्हील पहले जैसे ही रहेगी। इस मामले में बदलाव ना करने का ही संकेत है। और फ़ोटो में सिर्फ़ फ्रंट पोर्शन ही सामने आई है, रियर वाले पोर्शन दिखाई नहीं दे रही। अब आते हैं कैबिन की तरफ़। तो यारिस फेसलिफ्ट में आपको मिल सकता है अपडेट की हुई टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसे एप्पल कारप्ले या एंड्रॉइड ऑटो से इजीली कनेक्ट कर पाओगे। साथ ही कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी का फीचर्स और कुछ एडवांस्ड एलिमेंट्स को जोड़कर इस फेसलिफ्ट वर्जन को डिमांडिंग बनाने की पूरी कोशिश की गई। बाकी कैबिन के दूसरे फैक्टर्स शायद मौजूदा यारिस से अलग नहीं होंगे, जैसे कि डुअल टोन ब्लैक और बेज इंटीरियर 7.0 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ gesture control, cruise control and rain sensing wipers इत्यादि। बात करें इंजन की तो यहाँ भी सिमिलैरिटी पाई जा सकती है। एग्जिस्टिंग यारिस 1.5 लीटर की पेट्रोल इंजन से लेस है, जो कि बनाता है सबसे अधिक 107 पीएस की पावर और 140 न्यूटन मीटर की टॉर्क, और संचालन के लिए दिया गया है six speed manual plus CVT AMT gear का डुअल कॉम्बो। तस्वीर से पता लगता है कि यारिस फेसलिफ्ट लॉन्च होने की कगार पर है, लेकिन सोर्सेस के मुताबिक 2021 के मिडिल तक ग्राहकों को वेट करना होगा। कंपटीशन की बात करें तो Hyundai Verna, Honda City, Volkswagen Vento, Skoda Rapid and Maruti Suzuki Ciaz से होगी टक्कर की लड़ाई। अब आपको डिसाइड करना है इनमें से कौन सी होगी आपके फैमिली के लिए बेस्ट। पर कंपैरिजन की बात जब हो रही है तब प्राइस की बात ना हो ऐसा तो नहीं हो सकता। फेसलिफ्ट TOYOTA YARIS eight lakh eighty six thousand से फोर्टीन लाख थर्टी थाउज़ेंड के प्राइस रेंज के साथ लॉन्च होगी। उम्मीद है TOYOTA YARIS का ये लेटेस्ट अपडेट आपका दिन बना दिया होगा। अगर हाँ तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you.